इस वीडियो के अंदर हम लोग आधुनिक इतिहास के ब्रिटिश भारत में शिक्षा का विकास से संबंधित पूछे वा-, जाने वाले प्रश्न को पढ़ेंगे। और ये वीडियो आप लोग किसी भी प्रकार की कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं उसके लिए अति महत्वपूर्ण साबित होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो से निश्चित रूप से आप लोगों को प्रश्न परीक्षा में देखने के लिए मिलेगा। इसलिए इस वीडियो को आप लोग शुरू से अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। इसमें हम आप लोगों को ब्रिटिश भारत में शिक्षा का जो विकास हुआ है इसके बारे में पूरे डिटेल एक्सप्लेन के साथ बताने वाले हैं। तो स-, बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। ब्रिटिश भारत में शिक्षा का विकास, इसी से संबंधित प्रश्न है और इसको हम लोग पढ़ते हैं। व्यक्तिगत प्रयासों से सर्वप्रथम कलकत्ता में शिक्षा हेतु मदरसा की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ध्यान रखिएगा, व्यक्तिगत प्रयासों से सर्वप्रथम कलकत्ता में शिक्षा हेतु मदरसा की स्थापना वारेन हेस्टिंग्स के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष सत्रह सौ चौरासी में कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसके द्वारा की गई? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना विलियम जोन्स के द्वारा किया गया था। सर विलियम जोन्स के द्वारा सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की गई। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के अधीन सर्वप्रथम भागवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद चार्ल्स विल्किंस के द्वारा किया गया। इसको भी ध्यान रखिएगा, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के द्वारा ही सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद चार्ल्स विल्किंस ने किया था। और कालिदास की प्रसिद्ध तथा प्रसिद्ध रचना अभिज्ञान शकुंतलम की पहली बार अंग्रेजी में अनुवाद सर विलियम जोन्स ने किया था। अभिज्ञान शकुंतलम का भी अंग्रेजी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया? तो ये भी ध्यान रखिएगा, सर विलियम्स जोन्स के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाराणसी में प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना किसने की थी? वाराणसी में प्रथम संस्कृत, प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना जोनाथन डंकन के द्वारा किया गया था। बनारस के अंदर यानी वाराणसी के अंदर सर्वप्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना जोनाथन, जोनाथन डंकन के द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष अठारह सौ में कोलकाता में असैन्य अधिकारियों के प्रशिक्षण हेतु फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई? अठारह सौ ईस्वी में कोलकाता के अंदर असैन्य अधिकारियों की प्रशिक्षण के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना लॉर्ड, लॉर्ड वेलेजली के द्वारा किया गया। ये भी कई बार प्रश्न पूछा गया कि फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ पर है, तो कोलकाता के अंदर है। इसकी स्थापना अठारह सौ ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली के द्वारा किया गया था।
आगे का प्रश्न है, किस अधिनियम के द्वारा भारत में शिक्षा के प्रचार हेतु, शिक्षा के प्रचार प्रसार हेतु एक लाख रुपए खर्च कर, करने का अधिकार गवर्नर जनरल को दिया गया? ये चार्टर अधिनियम 1813 है। तो ध्यान रखिएगा, चार्टर अधिनियम 1813 ईस्वी के द्वारा शिक्षा के प्रचार प्रसार हेतु एक लाख रुपए खर्च करने का अधिकार गवर्नर जनरल को दिया गया। आगे का प्रश्न है, वुड घोषणा पत्र के सुझाव पर कोलकाता, मुंबई, मद्रास में किस किस वर्ष विश्वविद्यालय की स्थापना की गई? वुड घोषणा पत्र के सुझाव पर कोलकाता, मुंबई, मद्रास में किस विश्वविद्यालय, किस वर्ष विश्वविद्यालय की स्थापना की गई? तो अठारह ईस्वी में कोलकाता, मुंबई और मद्रास के अंदर विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। किस सुझाव, तो ये भी ध्यान रखिएगा, वुड घोषणा पत्र के सुझाव के द्वारा। आगे बात करते हैं, मनुस्मृति वह प्रथम ग्रंथ है जिसका अनुवाद सबसे पहले संस्कृत से अंग्रेजी भाषा में, तो ये भी ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेगा। मनुस्मृति पहला ऐसा ग्रंथ है जिसका कि अनुवाद संस्कृत से अंग्रेजी भाषा में किया गया। किस नाम से किया गया? A code of Gentoo laws. A code of Gentoo laws ये जो है कि इसका अनुवाद किया गया इस भाषा में, संस्कृत से अंग्रेजी भाषा में। आगे का प्रश्न है, पेरिस स्थित रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता किस भारतीय को प्रदान की गई? माइकल मधुसूदन दत्त को। पेरिस स्थित रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता किस भारतीय को प्रदान की गई? माइकल मधुसूदन दत्त को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके किसके प्रयासों से हुई? मुंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके प्रयासों से हुई? डी के कर्वे के, डी के कर्वे के सहायता से की गई। भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए किसने प्रबल रूप से वकालत की थी? भारतीय विश्वविद्यालय में धार्मिक शिक्षा के लिए किसने प्रबल रूप से वकालत की थी? मदन मोहन मालवीय ने की थी। आगे का प्रश्न है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की शिलान्यास किसके द्वारा किया गया? तो ध्यान रखिएगा, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा किया गया। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक पंडित मदन मोहन मालवीय, जो 1916 में इसका शिलान्यास लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा किया गया था। आगे देख लेते हैं, भारत में शिक्षा के क्षेत्र में विकास के लिए एनी बेसेंट ने अठारह ईस्वी में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना की, जो 1916 में पंडित मदन मोहन मालवीय जी के प्रयासों से बनारस हिंदू विश्वविद्यालय बना। यानी कि ध्यान रखिएगा, पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा ही बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की गई और इसका शिलान्यास लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा किया गया। इसी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय को पहले सेंट्रल हिंदू कॉलेज के नाम से जानते थे। सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना एनी बेसेंट के द्वारा अठारह में किया गया था और इसी सेंट्रल हिंदू कॉलेज का नाम बदलकर यानी 1916 ईस्वी में मदन मोहन मालवीय के प्रयासों से इसी का नाम बनारस हिंदू विश्वविद्यालय रखा गया। आगे का प्रश्न है, वर्ष 1817 में डेविड हेयर के सहयोग से कोलकाता में हिंदू कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई? 1817 में डेविड हेयर के सहयोग से कोलकाता में हिंदू कॉलेज की स्थापना राजा राम मोहन राय के सहयोग से किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंग्ल प्राच्य विवाद किससे संबंधित है? आंग्ल प्राच्य विवाद भारत में शिक्षा पद्धति लागू करने के तरीकों से संबंधित है। भारत में शिक्षा पद्धति लागू करने से तरीकों से संबंधित विवाद जो है आंग्ल प्राच्य विवाद है। भारत में शिक्षा प्रसार हेतु आंग्लवादी यूरोपीय ज्ञान एवं अंग्रेजी भाषा के समर्थक थे, जबकि प्राच्यवादी भारतीय पारंपरिक ज्ञान एवं भारतीय भाषाओं के समर्थक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा के संबंध में विकास अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत किसके प्रवर्तक कौन थे? ऑकलैंड जो है ये ऑकलैंड अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत के प्रवर्तक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड मैकाले किस शिक्षा पद्धति से संबंधित है? लॉर्ड मैकाले अंग्रेजी शिक्षा पद्धति से संबंधित है। लॉर्ड मैकाले के द्वारा ही लॉर्ड मैकाले के द्वारा ही अंग्रेजी शिक्षा पद्धति की शुरुआत की गई थी भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली कब प्रारंभ हुई? भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली 1835 ईस्वी के लॉर्ड मैकाले के स्मरण पत्र से शुरुआत हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का विकास वाइस किस वायसराय के शासनकाल में हुआ था? भारत में अंग्रेजी शिक्षा का विकास किस वायसराय के शासनकाल में आरंभ हुआ था? तो ध्यान रखिएगा, लॉर्ड विलियम बेंटिक के सहयोग से अंग्रेजी शिक्षा का विकास भारत में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? किस घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? वुड घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन ईस्वी के घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह में रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज के रूप में भारत का प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई? रुड़की के अंदर प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना अठारह में जेम्स टॉमसन के द्वारा किया गया था। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, भारत का प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज ये रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज है जिसकी स्थापना जेम्स टॉमसन के द्वारा अठारह में किया गया। अब हम लोग देख लेते हैं प्रमुख शिक्षा आयोग।
प्रमुख शिक्षा आयोग के अंदर हम लोग जानते हैं समिति या आयोग, और ये समिति आयोग किस वर्ष बना है और किस गवर्नर जनरल या फिर वायसराय के शासनकाल में ये बना है। तो सबसे पहले है Charles Wood dispatch. Charles Wood dispatch का निर्माण वर्ष अठारह सौ चौवन में किया गया था और इस समय लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में चार्ल्स वुड डिस्पैच का निर्माण किया गया था। दूसरा है हंटर आयोग। हंटर आयोग का का निर्माण अठारह सौ बयासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के शासनकाल में शुरू किया गया था। आगे है रेले आयोग। इसी का दूसरा नाम है विश्वविद्यालय आयोग। रेले आयोग का गठन 1902 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में किया गया था। आगे है सेडलर आयोग। सेडलर आयोग का गठन 1917 ईस्वी में लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में किया गया था। आगे है इंच कैप आयोग। इंच कैप आयोग का गठन 1923 ईस्वी में लॉर्ड रीडिंग के शासनकाल में किया गया था। आगे है हार्टोग समिति। हार्टोग समिति ये प्राथमिक शिक्षा से संबंधित है और इसका गठन उन्नीस सौ उनतीस में लॉर्ड इरविन के शासनकाल में किया गया था। नेक्स्ट है लिंडसे आयोग। लिंडसे आयोग जिस प्रौढ़ शिक्षा से संबंधित है, जिसका गठन उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था और ये भी लॉर्ड इरविन के शासनकाल में ही किया गया था। सर्जेंट आयोग। सर्जेंट आयोग का गठन 1944 ईस्वी में किया गया था, लॉर्ड वेवल के शासनकाल में किया गया था। नेक्स्ट है राधा कृष्णन आयोग। राधा कृष्णन आयोग का गठन 1948 ईस्वी में लॉर्ड माउंटबेटन के शासनकाल में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में गांधी जी द्वारा प्रस्तुत वर्धा योजना शिक्षा शिक्षा से संबंधित है, इसको भी ध्यान रखिएगा। उन्नीस सौ सैंतीस में गांधी जी के द्वारा एक योजना बनाया गया था जिसका नाम है वर्धा योजना, और ये किससे संबंधित है? शिक्षा से संबंधित है। तो दोस्तों इस तरह से हम आप लोगों को शिक्षा से संबंधित कुछ जो महत्वपूर्ण आयोग था उसके बारे में बताने का प्रयास किया। हमें हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोगों को जरूर पसंद आएगा। तो आज के क्लास के लिए इतना ही, अगले क्लास में फिर से अगले दिन मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।